जहार आदाव मेरा नाम महमद नौसाद है आज हम लोग बात करेंगे अबुआ आवास के बारे में अबुआ आवास है क्या जारखंड सरकार के दुवारा दो हजार तेईस को यानि 15 नौ अगस्त दो हजार तेईस को जारखंड एसेंबली में अबुआ आवास विधान सभा से पारित किया गया इस आवास का विधान सभा में पारित करने का असल मकसद है कि जारखंड के गरीब जरूरत मंदों को पक्की आवास मिले जारखंड सरकार ने बड़ा सोच विचार करते हुए गरीब जरूरत मंदों के लिए अबुआ आवास जो है असंबली से पास किया गया है और ये जारखंड के जरूरत मंदों के बीज जो है पक्की मकान मिले इसी का असल उद्देश है 1991 से अब तक जिन गरीब जरूरत मंदों को आवास नहीं मिला है उन्हीं को चैन करना है जारखंड सरकार के आदेश के अनुसार सारे पंचायत में जो है इसका वेरिफिकेशन का काम जारी है अब लोगों को एक आसा जगी है कि अबुआ आवास मिलेगा जारखंड सरकार ने सभी पंचायतों में आपकी योजना आपकी सरकार आपके दुआर कार्जकरम के तहत गरामीनों ने बढ़ चड़ कर अबुआ आवास का आवेदन दिया है उस आवेदन का जल्द से जल्द निराकरन करने का परियास पंचायत के मुख्या सरपंच पंचायत समेती सदेश जिन को कहा जाता है वाड मेंबर और समाज के कार्जकरताओं दुआरा जोर सोर से वेरिफिकेशन का काम चल रहा है लगता है कि गरीब जरूर मंदों के बीच जल्द ही अब वह आवास मिलने की पूरी उमीद है और गरीबों को एक आसा जगा है कि अब हम लोगों के बीच अपना पक्का मकान मिलेगा हमारे इस वीडियो पर आप लगातार बने रहें आगे भी आप लोगों को इससे वेहतर जानकारी देने का पूरा परियास करूंगा जय ही जय जहारकन